हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। मैं आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस सीरीज को जिसका नाम है Vocabulary ekdum basic se, जिसमें मैं आपको vocab बताता हूँ एकदम basic से using mnemonics techniques and picture technique. ठीक है, मतलब क्या है कि हर क्वेश्चन के साथ आपको एक पिक्चर अटैच करके मिलेगा। ठीक है, चाहे मैं आपको Antonyms बताऊं, Synonyms बताऊं या वन वर्ड बताऊं, सबके साथ एक पिक्चर अटैच होगा। ठीक है, ताकि आपके लिए समझना बहुत ही आसान हो जाए। तो चलिए बात करते हैं कि आज के क्लास में हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे Antonyms और Synonyms, ठीक है, जिसमें हमें कम से कम टाइम लग जाएगा 5 से 6 मिनट। ठीक है, क्योंकि हर वर्ड को हम डिटेल में जानेंगे तो 5 से 6 मिनट लगेंगे, क्योंकि 5 वर्ड होंगे। ठीक है, उसके Antonyms, उसके Synonyms, सारे कुछ हमें पढ़ने हैं। फिर है वन वर्ड का सेशन, जिसमें हमें हार्डली 5 मिनट लगेंगे। फिर आता है इडियम एंड फ्रेजेस का सेशन, उसमें भी हमें 5 मिनट तो कम से कम लग ही जाएंगे डिस्कस करने में। फिर आएगा पेंडोरा बॉक्स का सेशन, ठीक है, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट होता है रूल्स जो कि exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो भी exam आप दे रहे हो, ठीक है, जिसमें english पूछी जाती है, तो इन रूल्स के बिना अधूरा है। लास्ट में हम लोग प्रैक्टिस सेशन रखते हैं जिसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे vocab के। ठीक है, तो हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको मिलेंगे केवल 10 सेकेंड। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को, जानते हैं कि आज का पहला वर्ड कौन सा है vocab में। ठीक है, तो vocabulary में आज का जो पहला वर्ड है वो है डिविसिव। डिविसिव मतलब क्या होता है? बांटने वाला। ठीक है, जो बांटता हो। डाई अगर आपने पढ़ा होगा तो डाई मतलब क्या होता है? दो। तो कोई भी चीज अगर एक से दो हो जाएगा तो वो चीज क्या होगा? बांटने वाला ही होगा, तभी तो आप एक से दो कर रहे हो। ठीक है, और डिविजिव जो है वो एडजेक्टिव है। क्या है ये? एडजेक्टिव है, याद रखना कि ये एडजेक्टिव है। बात कर ले इसके Synonyms की। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? कन्फ्लिक्टिंग। अगर किसी के बीच में कन्फ्लिक्ट पैदा कर दो तो वो लोग अलग-अलग हो जाते हैं, तो उसको बांटने वाला बोल सकते हो। ठीक है, कन्फ्लिक्टिंग, एलियनेटिंग। ठीक है, जो एलियन होता है ह्यूमन से अलग होता है, तो दोनों में क्या होता है? अंतर होता है। ठीक है, तो एलियनेटिंग क्या हो जाएगा? बांटने वाला। ये सब इसके क्या हो जाएंगे? Synonyms हो जाएंगे। एक और Synonyms आप जान लो क्या होता है, अगर आपने पढ़ा होगा तो फैक्सियस, ये भी क्या होता है, इसके ही Synonyms है। बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या क्या हो जाएगा? हार्मोनी, पीस। ठीक है, जब आप सामंजस्य के साथ रहो, ठीक है, शांति के साथ रहो, तो एक साथ रहो। आप इस पिक्चर से इस वर्ड को रिलेट कर सकते हो। ठीक है, दो कपल है, उसके बीच में अगर कोई तीसरा आ जाता है बेस्ट फ्रेंड, तो क्या करता है? उन दोनों को बंटवारा कर देता है, उन दोनों को अलग अलग कर देता है, बांटने वाला होता है। ठीक है, इसको आप बोल सकते हो डिविसिव है। ये क्या है? डिविसिव है, बांटने वाला।
आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट है डॉज। डॉज मतलब क्या होता है? चकमा देना, ठीक। तो आप कैसे किसी को चकमा दे सकते हो, तो उसको क्या कर दो, अवॉइड कर दो, ठीक है। डॉज से याद रखो, आप इसको रिलेट कर लो डॉग से, ठीक है। डॉज को आप रिलेट कर लो डॉग से, ठीक है, डी ओ जी। तो कुत्ता क्या होता है, अगर आप उसके पास जाओ तो वो क्या होता है, आपको चकमा दे देता है, ठीक। जो वर्ड है डॉज, ठीक है, आप इसको देख लेना स्पेलिंग, क्योंकि बहुत बार करेक्टली स्पेल्ड और इनकरेक्टली स्पेल्ड में पूछे जाते हैं, ठीक है। ssc ने एक दो बार इसे पूछा है। तो ये जो है डॉज, डॉज क्या है, तो वर्ब है। डॉज क्या है, वर्ब है। इसके Synonyms क्या हो जाएंगे, अवॉइड, इक्विवोकेट, इवेसिव, और भी अगर आप Synonyms लिखना चाहो तो आप बोल सकते हो इवेड, ठीक है, चकमा देना, इलूड, भाग जाना, ठीक है, चकमा देके ही तो भाग जाते हैं। बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या हो जाएगा, फेस, सामना करना, मिलना, ठीक है, कन्फ्रंट, एक दूसरे के आमने सामने आना। आप उसको चकमा नहीं दे रहे हो, ठीक है, उसको अवॉइड नहीं कर रहे हो, उसके आप सामने आ रहे हो, ठीक है, उससे मिल रहे हो। तो डॉज का Antonyms क्या हो जाएगा, फेस, मीट, कन्फ्रंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डोर। डोर मतलब क्या होता है, रूखा, ठीक। डोर जो है ये भी क्या है, एक एडजेक्टिव। क्या है ये, एडजेक्टिव है। बात कर ली इसके Synonyms की, तो आप बोल सकते हो मोरोस, ठीक है, मोरोस, ग्रीम, सलेन, ग्लूमी, ये सब क्या है, इसके Synonyms है, ठीक है। आप उदास जैसा फेस बनाओगे, सैड फेस देख पा रहे होगे यहाँ पे, इसका फेस देख रहे हो कैसा रूखा रूखा है, ठीक है। तो आप इससे रिलेट कर सकते हो इस पिक्चर से। इस कैट का फेस देख लो कैसा रूखा है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि इसके और भी Synonyms मैं बता दूं तो क्या क्या हो जाएगा, ठीक है, ग्लम, ठीक है, हो सकता है आपने ये वर्ड पढ़ा होगा, ये नया भी होगा, ठीक है, सोर, ये सब भी क्या है, इसके Synonyms ही। बात कर लें इसके Antonyms की, तो आप क्या रहोगे, आपके चेहरे पे चमक रहेगी, क्यों, क्योंकि आप चीयरफुल हो, खुश मिजाज रहोगे, ठीक है, रूखा रूखा व्यवहार नहीं करोगे। तो डोर के जो Antonyms हो जाएंगे वो हो जाएंगे चीयरफुल, ब्राइट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ड्रैग। ड्रैग मतलब क्या होता है, खींचना, ठीक है, पुल, ड्रॉ, टो, ये सब क्या है, इसके Synonyms है। पिक्चर से आप देख पा रहे हो और ये बहुत ही इजी वर्ड है। तो ड्रैग जो है ये क्या है, वर्ब है, ठीक है, याद रखना ये क्या है, वर्ब है। Antonyms क्या हो जाएगा, पुश, धक्का देना।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है ड्रिवेल। ड्रिवेल मतलब क्या है? बकवास, ठीक है। ड्रिवेल मतलब बकवास, ठीक है। ऐसे रिलेट करके आप याद कर सकते हो। जब आप ड्राइव करते हो तो आपको क्या पसंद नहीं होता, जब आप बाइक राइड करो या फिर कार ड्राइव करो तो आपको क्या पसंद नहीं होता कि पीछे जो बैठा है वो क्या ना करे, तो बकवास ना करे, ठीक है। तो ड्राइवर याद रखना ड्राइव से कि ड्राइव करते वक्त आपको क्या पसंद नहीं है, तो बकवास पसंद नहीं है, ठीक है। तो ड्राइवर मतलब क्या होता है? बकवास। और ड्राइवल जो है वो क्या है? नाउन है, ठीक है। बात कर ली इसके सिनोनिम्स की तो क्या होगा? ब्लैथर, नॉनसेंस, रबिश, ठीक है, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। आप एक और सिनोनिम्स लिख लो, स्लैबर, ठीक है, स्लैबर भी बोल सकते हो, ठीक है। ड्रिबल मतलब क्या होता है? बकवास। बात कर ले इसके Antonyms की तो कुछ आप अच्छा बात कर रहे हो, ठीक है, रीजनेबल बात जिसका कोई तर्क हो, बकवास नहीं कर रहे हो, सेंसेबल बात कर रहे हो, ठीक है, तो ये सब क्या है इसके Antonyms हैं। तो ड्रिबल के Antonyms क्या क्या हो जाएंगे? सेंसेबल और रीजनेबल। और Synonyms क्या क्या हो जाएंगे? ब्लैथर, नॉनसेंस, रबिश। आप ऐसे याद रखना, ड्राइव करते वक्त मुझे क्या पसंद नहीं है, तो बकवास पसंद नहीं है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड का सेशन है, ठीक है, जिसमें आज का पहला वन वर्ड कौन सा है? डेलीगेट। और यही मैंने आपको लास्ट क्लास में होमवर्क दिया था, to to gives one's authority to another, उसको क्या बोलते हैं? डेलीगेट, ठीक है। डेलीगेट मतलब क्या होता है? प्रतिनिधि, ठीक है। तो आप किसी पर्सन को पार्टिकुलर जॉब या ड्यूटी देते हो या कोई राइट देते हो किसी और को कि वो आपके बदले करे, ठीक है, तो आप उसको क्या चुनते हो? प्रतिनिधि, उसी को बोलते हैं डेलीगेट, ठीक है। To give one's authority to another. I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है डेलिबरेशन। डेलिबरेशन मतलब क्या होता है? सोच समझ, ठीक है। आप इस वर्ड को याद रखना क्योंकि ये बहुत बार आपको करेक्टली स्पेल्ड और इनकरेक्टली स्पेल्ड में ssc पूछ लेता है, ठीक है। ये सब जो वन वर्ड है ये फ्रिक्वेंटली रिपीटेटिव है, मतलब कि बार बार ssc इन सारे क्वेश्चन को पूछता आ रहा है, ठीक है। तो इन सबको आप मिस मत करना। डेलिबरेशन मतलब क्या होता है? सोच समझ कर करना। स्लो एंड केयरफुल मूवमेंट और थॉट, ठीक है। जब आप कोई भी चीज सोच समझ कर एकदम सावधानी से और धीरे धीरे कोई भी या तो आप मूवमेंट करो या कोई सोच होता है, ठीक है, तो सोच समझ कर करते हो, उसी को बोलते हैं डेलिबरेशन। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। जैसे देख पा रहे होंगे कि अगर आपको कहीं भीड़ में बोलना है, मीडिया के सामने बोलना है, तो आप क्या करते हो? सोच समझ के बोलते हो। या फिर आप किसी मीटिंग में हो, ठीक है, कॉन्फ्रेंस में हो, तो आप बहुत ही सोच समझ कर बोलते हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डेलिंक्वेंट। डेलिंक्वेंट मतलब क्या होता है? अपराधी, ठीक है।
आ, मैंने आपको ये बताया है, ठीक है। अगर आपने हमारी क्लास देखी हो तो आपको पता होगा कि जब मैं 268 एंटोनिम सिनोनिम्स बता रहा था तब मैंने आपको बताया था डेलिंक्वेंट कौन होता है, अपराधी, उसके सिनोनिम्स बताया था, ठीक है। Criminal, wrong doer, responsible, careful, ये सब इसके Antonyms हो गए थे, ठीक। A young person tending to commit crime, particularly minor crime, उसी को बोलते हैं डेलिंक्वेंट। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डेलिक्वेस। डेलिक्वेस मतलब क्या होता है? गलना, ठीक है। डेलिक्वेस ऐसा सेंस आ रहा है, डेलिक्वेस बोले वो तो इसका सेंस आ रहा है, इस क्या हो गया, तो चीज जो मैंने रखी थी, जो बर्फ रखी थी या कुछ भी रखी थी, वो क्या हो गया, गल गया, ठीक है। Become liquid typically during decomposition, ठीक है। कोई भी चीज का लिक्विड बन जाना जब क्या होता है, डिकम्पोजिशन होता है, ठीक है, जब सड़ता है या गलता है, ठीक है। तो डेलिक्वेस आप याद रखना, आइस क्यूब, वो गर्मी में रखोगे तो क्या हो जाएगा, पिघल जाएगा, ये मतलब क्या है, गल जाएगा, ठीक है, गलना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है डेमागॉग। डेमागॉग मतलब क्या होता है, जन उत्तेजक नेता, ठीक है। ऐसा नेता जो क्या करे, जन मतलब लोगों में उत्तेजना पैदा करे, ठीक है। A political leader appealing to popular desire and prejudice, उसी को बोलते हैं डेमागॉग। जो लोगों में क्या करे, उत्तेजना जागृत करे, मतलब लोगों में हौसला जागृत कर दे, इतना अपीलिंग है, मतलब इतना अच्छा नेता है कि अपने भाषण से क्या कर रहा है, लोगों में डिजायर पैदा कर रहा है, ठीक है, कि नहीं मुझे तो इन्हें नेता बनाना है क्योंकि ये बहुत ही अच्छे वक्ता हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेजेस का सेशन है, ठीक है, जिसमें आज का पहला इडियम है कैरी ऑन। कैरी ऑन मतलब क्या होता है, जारी रखना, कंटिन्यू डूइंग समथिंग, ठीक है। बहुत ही इजी, आपने बहुत बार इसको यूज किया होगा और ये बहुत बार पूछा जा चुका है ssc के exam में। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कैरी आउट। कैरी आउट मतलब पूरा करना, ठीक है, किसी चीज को कैरी कर रहे हो बाहर तक, मतलब उस चीज को आपने पूरा कर दिया तभी तो कैरी कर रहे हो उसको, ठीक है। कंप्लीट समथिंग और एक्सिक्यूट, उसी को बोलते हैं कैरी आउट। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कैरी द बॉल, मतलब जिम्मेदारी संभालना। अगर आपके हाथ में बॉल होगा तो जिम्मेदारी किसकी होगी, आपकी ही होगी। अगर बॉल के साथ कोई भी चीज होता तो उसकी जिम्मेदारी आपको ही लेनी पड़ेगी। तो कैरी द बॉल मतलब होता है बी इन चार्ज, जिम्मेदारी संभालना। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कैरी द कैन, ठीक है। कैन का मतलब क्या हो जाएगा कि गलती की जिम्मेदारी लेना, ठीक है। बॉल जब था तो आप उस चार्ज में थे, लेकिन आपने कैन उठा लिया, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे ये कैन क्या है, डस्टबिन।
ये जो कैन है वो क्या है, डस्टबिन है। तो अगर आपके हाथ में डस्टबिन है मतलब क्या है कि जो भी गलती हुई है उसका जिम्मेदार कौन है, आप है, ठीक है, उसकी जिम्मेदारी आप उठा रहे हो, ठीक है। To take the responsibility of some misdemeanour, ठीक है, कुछ भी अगर गलती होती है उसकी जिम्मेदारी आप उठाते हो, उसी को बोलते हैं कैरी द कैन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कैरी अ डे, ठीक है, आपके साथ पूरा दिन है, ठीक है, आपने पूरे दिन को उठाया, मतलब क्या, आपने जीत हासिल कर ली। कैरी अ डे मतलब विन या विक्ट्री, ठीक है। आप रिलेट करो ये कौन है, तो धोनी है। तो जब सिक्स मारता है तो क्या करता है, लास्ट बॉल पे सिक्स मार के अगर टीम को जिता देगा तो यही क्या हो जाएगा, विनर, ठीक है। Dhoni hit a six on last ball and carried the day, ठीक है, जीत हासिल कर लिए। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है पेंडोरा बॉक्स, जिसको बोलते हैं भानुमति का पिटारा, ठीक है। कुछ ऐसा होता है जब हम की लेते ले जाते हैं और इसमें जब इंसर्ट करते हैं, ठीक है, इस बॉक्स में जब हम की इंसर्ट करेंगे तो ये ओपन होता है कुछ ऐसे, ठीक है। तो उसमें से क्या निकलता है, अगर आप हमारे क्लास के साथ रेगुलर जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि जब बॉक्स ओपन होता है उसमें से क्या निकलता है, ठीक है। अगर आप न्यू हैं तो मैं आपको बता दूं कि इसमें से कोई बीमारी नहीं निकलती, इसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ निकलता है जो कि आपके exam के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। ऐसा क्या चीज़ है, तो हंड्रेड गोल्डन रूल्स किस चीज़ के, तो english grammar के। इसका यूज कहाँ आता है, तो एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व करने, ठीक है। और आपके exam में vocab के बाद, ठीक है, vocab के बाद जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वो एरर डिटेक्शन ही पूछा जाता है, ठीक है। तो आपका कंप्लीट english तैयार हो जाएगा अगर आप इस रूल्स को भी याद रखते हो तो, ठीक है। तो आज का रूल है यूजेज ऑफ एडवर्ब्स के बारे में। हमने नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडजेक्टिव के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, ठीक है। अभी एडवर्ब की बात कर रहे हैं। तो आज का रूल कह रहा है कि हार्ड, हार्ड का मतलब क्या होता है, डिलीजेंटली या स्ट्रेंथली, मतलब क्या, कठोर, ठीक है। हार्ड जब यूज करोगे तो उसका मतलब होगा कठोर, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप उसको हार्डली यूज करते हो, ठीक है, तो हार्डली मतलब होता है मुश्किल से, ठीक है। हार्डली मतलब क्या होता है, और कोई भी काम अगर जब आप मुश्किल से करते हो, ठीक है, कठिनाई से करते हो, उसी को बोलते हैं हार्डली, ठीक है। Hardly means scarcely at all. तो इन दोनों के यूज में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। आइए एग्जांपल से समझते हैं। तो he tried hardly to win the race, ठीक है। तो क्या था कि उसने रेस जीतने के लिए कुछ कोई मुश्किल से कोई मेहनत नहीं की, नहीं, उसने बहुत कठोर मेहनत की, ठीक है, बहुत ही स्ट्रेनुअसली मेहनत की, डिलीजेंटली मेहनत की, ठीक है। तो यहाँ पे हार्डली ना होगी, क्या होगा, हार्ड का यूज होगा। He tried hard to win the race, ठीक है। नेक्स्ट देख लो, She has eaten hard anything today, ठीक है, क्या उसने कुछ कठोर खा लिया? नहीं, उसने बहुत ही मुश्किल से आज कुछ खाया, ठीक है, ऐसा नहीं कुछ कठोर खा लिया, ठीक है। तो यहाँ पे कौन क्या यूज करेंगे, हार्डली का यूज करेंगे, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना कि कहाँ पे हार्ड का यूज करना है और कहाँ पे हार्डली, ठीक है। तो जहाँ पे कठोर का सेंस होगा, डिलीजेंटली, स्ट्रेन्यूअसली का सेंस होगा, वहाँ पे हार्ड का यूज करेंगे। जहाँ पे सेंस होगा कि मुश्किल से, ठीक है, हार्डली का यूज वहाँ पे करेंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे CGL twenty first July twenty twenty three के शिफ्ट सेकंड की। शिफ्ट फर्स्ट की बात हमने प्रीवियस क्लास में ऑलरेडी कर रखा था, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है कि आपको क्या बताना, मोस्ट अप्रोप्रिएट सिनोनिम्स बताना है किसका, तो वास्ट का, ठीक है। चार ऑप्शन है, मिनिमल, एक्सटेंसिव, सैलो, सॉलिड, ठीक। आपको मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड इसको क्या करने के लिए, आंसर करने के लिए, ठीक है। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, ठीक है। फटाक से आंसर करना बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। वास्ट का को सिनोनिम्स ही बताना है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो बहुत ही ईजी है। वास्ट मतलब क्या होता है, वास्ट मतलब होता है व्यापक, ठीक है। आप बोल सकते हो इसको व्यापक। तो इसका जो करेक्ट सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, एक्सटेंसिव, ठीक है। वास्ट का जो सिनोनिम्स होगा उसको एक्सटेंसिव बोलेंगे, व्यापक बोलते हैं, ठीक है। और अगर सिनोनिम्स आप जानना चाहते हो तो आप बोल सकते हो मास, मास भी इसका सिनोनिम्स है, एम्बिएंट, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। बात कर ले मिनिमल, मिनिमल मतलब होता है कम से कम, ठीक है। क्या होता है, कम से कम, जितना कम हो सके, ठीक है, उसी को बोलते हैं मिनिमल। आप बोल सकते हो लीस्ट, मिनिमम, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। सैलो मतलब क्या होता है, उथला, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो स्किन डीप, ठीक है। स्किन के इतना क्या हो, गहरा हो तो क्या होगा, उथला ही हो, ठीक है। आप बोलो पॉटेड भी बोल सकते हो, ये भी इसके सिनोनिम्स है। सॉलिड मतलब आपको पता है, सॉलिड मतलब क्या होता है, ठोस, ठीक है। आप इसको फर्म बोल लो, ठीक है, हार्ड बोल लो, कंक्रीट बोल लो, ये सब मैं आपको ऑलरेडी पहले भी करवा रखा हूँ। चलिए नेक्स्ट वर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि आपको सिनोनिम्स बताना है अंडरलाइन वर्ड का, डेलाइट का, ठीक है। ये भी बहुत ईजी है, फटाक से आंसर करना। चार ऑप्शन है, डिसमे, मेमोरी, इंचेंट, इमोशन, ठीक है। इसलिए तो 10 सेकंड बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। आई होप आप अभी तक आप लोगों ने आंसर दे भी दिया होगा, फिर भी मैं आपको 10 सेकंड देता हूँ इसको आंसर करने के लिए। फटाक से आंसर करना सोच समझ के। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। सिनोनिम्स ही बताना है, बड़ी आसानी से आपने एलिमिनेट करके बता दिया होगा। तो इसका जो करेक्ट सिनोनिम्स होगा डिलाइट का, वो क्या हो जाएगा, इंचेंट, ठीक है। डिलाइट मतलब क्या होता है, आनंद, ठीक है, आनंद, ठीक है। आप बोल लो डिलाइट बोल लो, इंचेंट बोल लो, प्लेजर बोल लो, जॉय बोल लो, जॉय, प्लेजर, ये सब क्या है, इसके ही सिनोनिम्स हैं। प्लेजर हो गया, जॉय हो गया, हैप्पीनेस हो गया। बात कर ले डिसमे की, तो डिसमे मतलब क्या होता है, बेचैनी। क्या होता है, बेचैनी, ठीक है। जब आपको बेचैनी हो जाएगी तो क्या होगा, डिस्कम्फर्ट महसूस होगा, ठीक है, बोलो डिस्कम्फर्ट, आप रेस्ट में नहीं रहोगे, ठीक है, रेस्टलेस बोल सकते हो, ठीक है, ठीक है, रेस्टलेस हो जाओगे। बात कर ले मेमोरी, मेमोरी मतलब क्या होता है, याद, ठीक है। इमोशन मतलब भावना, सेंसेशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको क्या बताना है, ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, परफेक्ट स्टॉर्म। ये काफी बार ssc ने पूछ रखा है, ठीक है, बार बार ये रिपीट हो रहा है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आपको मिलता है 10 सेकंड, फटाक से आंसर करना। चार ऑप्शन है, the worst possible situation, healing from trauma, pretty good judgement, appropriate for all occasion. तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो अब परफेक्ट स्टॉर्म का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, द वर्स्ट पॉसिबल सिचुएशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्या आ रहा है कि आपको सिनोनिम्स बताना है किसका, एब्जॉर्ब्ड का, ठीक है। चार ऑप्शन है, क्या क्या है, सोक्ड, रिस्टोर्ड, प्री ऑक्यूपाइड, रिप्लेस्ड, ठीक है। और इसे सॉल्व करने के लिए, आंसर करने के लिए आपको मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड। फटाक से आंसर करना, ये भी बहुत ईजी है।
और ये मैंने प्रीवियस क्लास में बहुत बार करवा रखा है क्योंकि ये बहुत बार रिपीट भी हुआ है क्वेश्चन, बहुत ईजी है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो एब्जॉर्ब्ड का जो करेक्ट सिनोनिम्स होगा वो क्या होगा, सोक्ड। ठीक है, मतलब क्या होता है, अवशोषित। आप बोल सकते हो ड्राइड अप। अवशोषित कर लेगा कोई भी चीज तो सूख जाएगा। आप बोल सकते हो सक्ड अप, ठीक है, सक्ड अप भी बोल सकते हो। रिस्टोर्ड मतलब क्या होता है, पुनः स्थापित करना। ठीक है, आप किसी भी चीज को पुनः स्थापित करते हो मतलब उस प्लेस पे वापस उसको पहुंचा देते हो। ठीक है, रिटर्न भी बोल सकते हो। ठीक है, जैसा था आपने उसको वैसा कर दिया। ठीक है, रिटर्न कर दिया, रिवर्ट कर लिया, ये सब इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे। बात कर ले प्री ऑक्यूपाइड, ठीक है, तो अभी बताया प्री ऑक्यूपाइड मतलब क्या होता है, बेचैन होता है, और मैंने अभी आपको इसका सिनोनिम्स भी बताया। ठीक है, रिप्लेस्ड मतलब बदल देना। ठीक है, कोई भी चीज को क्या करना, बदल देना। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। ठीक है, नेक्स्ट आपको बताना है इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन सा है इन सब में से। ठीक है, आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड। फटाक से आंसर करना कि कौन सा वर्ड इनकरेक्टली स्पेल्ड है। बहुत ईजी है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। ठीक है, तो कौन सा है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या होता है, ऑलमोस्ट। ऑलमोस्ट नहीं होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपको Antonyms बताना है किसका, तो मेसी का। ठीक है, चार ऑप्शन है, अनऑर्गेनाइज्ड, अनटीडी, डिसऑर्डर, केओटिक। ठीक है, तो कौन सा इसका क्या है, करेक्ट Antonyms है, फटाक से बताना, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। ये भी बहुत ईजी है, दस सेकेंड काफी था, दो से तीन सेकेंड काफी था, दस सेकेंड तो बहुत टाइम है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो कोई भी चीज मेसी होगा, ठीक है, तो इसका जो करेक्ट Antonyms होगा वो क्या होगा, ऑर्गेनाइज। मेसी है मतलब क्या है कि अनऑर्गेनाइज्ड है, अस्त व्यस्त है। ठीक है, आप बोल सकते हो कि वो चीज क्या है, डिसऑर्डर्ड है। डिसऑर्डर क्या है, इसके सिनोनिम्स है। आप बोलो डिसऑर्डर बोल लो, आप बोल लो ऑर्डरलेस बोल लो, ठीक है, केओटिक भी क्या है, इसके ही सिनोनिम्स है।
ठीक है, ऑर्गेनाइज मतलब क्या होता है? संगठित करना, मतलब किसी भी चीज को एकत्रित कर दो, अलग थलग है, ठीक है, उसको ऑर्डर्ड वे में कर दो, ठीक है, ऑर्डर लेस था उसको ऑर्डर में सजा दो, ठीक है, यूनिफाइड कर दो। अनटीडी मतलब क्या होता है? अनटाइडी मतलब क्या होता है? गंदा, ठीक है, अनटाइडी मतलब गंदा, आप इसको बोल सकते हो डर्टी, और क्या बोल सकते हो? नेस्टी, फाउल, ठीक है, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स। डिसऑर्डर मेसी के ही सिनोनिम्स है, केओटिक, ये दोनों क्या है आपस में सिनोनिम्स। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या बताना है? सिनोनिम्स बताना है किसका? जेनाइल का, ठीक है। चार ऑप्शन है, डेस्पॉन्डेंट, ऑप्टिमिस्टिक, पॉजिटिव, चीयरफुल, ठीक है। फटाक से आंसर करना, आपको मिलेगा केवल और केवल 10 सेकेंड। ये भी बहुत ईजी है, ठीक है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा, ठीक है। जेनाइल मतलब क्या होता है? मिलनसार, ठीक है। तो जो लोग मिलनसार होते हैं वो क्या होते हैं? बहुत ही चीयरफुल होते हैं। तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? चीयरफुल हो जाएगा, आप बोल लो जोवियल बोल लो, ब्लिथ बोल लो, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। बात कर ले डेस्पॉन्डेंट का, तो डेस्पॉन्डेंट मतलब क्या होता है? हताश। क्या होता है? हताश। जब आप हताश हो जाते हो तो क्या होता है? आपका होप खो जाता है, आप क्या हो जाते हो? होपलेस हो जाते हो, ठीक है। कब हो जाते हो? तो जब आप फ्रस्ट्रेटेड होते हो, फ्रस्ट्रेटेड होते हो, ठीक है। ऑप्टिमिस्टिक मतलब क्या होता है? आशावादी, ठीक है। होपफुल, होपफुल बोल लो, ठीक है। पॉजिटिव मतलब क्या होता है? सकारात्मक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको वन वर्ड बताना है, ठीक है, इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। A place that a person treat as his permanent home और lives in and has a substantial connection with, ठीक है। चार ऑप्शन है, फटाक से आंसर करना। डोमिसाइल, ओएसिस, एम्बैंकमेंट, रिजॉर्ट, कौन सा सही है? ठीक है, फटाक से आंसर करना, 10 सेकेंड है आपके पास।
इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। ठीक है, तो ऐसी जगह जहाँ पे पर्सन बहुत समय से रहता है, जो इसको अपना घर मानता है, ठीक, बहुत ही गहरा उसके साथ कनेक्शन होता है, उसको क्या बोलते हैं? ठीक है, तो डोमिसाइल। आप लोग भी बनवा तो अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि select the sentence that has the most appropriate meaning of the given idiom. ठीक है, इस इडियम का सबसे अच्छा मीनिंग कौन सा सेंटेंस दे रहा है? ठीक है, चार ऑप्शन है। ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट कह रहा है the doctor dropped the bad news to Ravi as he was suffering from a serious disease. Second है the gangster had some bitter relations with a local activist, so he warned him to stay out of his business. Third है she is so scared of cockroaches that she fainted when she saw them crawling near her foot. Option fourth है Sushant always gets in trouble for telling lies but he never learns any. ठीक है, कुछ सेकेंड देता हूँ, फटाक से आप सोच समझ के आंसर करना। बहुत ही इजी है। बुरा खून, जो बुरा खून होगा, बैड ब्लड है तो क्या करेगा? ठीक है, तो टाइम अप हो चुका है। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक है, बैड ब्लड है, बुरा ब्लड है तो क्या है? गैंगस्टर। यही सबसे अच्छा अप्रोप्रिएट क्या है, मीनिंग है इस ईडियम का, बैड ब्लड। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपके लिए होमवर्क है। ठीक है, a system of government in which all the people of the country can vote to elect their representative, इसको क्या बोलते हैं? टू द पीपल। ठीक है, पावर टू द पीपल। हिंट के लिए ये पिक्चर है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करना और ये भी बताना, अपना स्कोर शेयर करना ना भूले। ठीक है, कि आपका स्कोर क्या रहा। ठीक है, नाइन आउट ऑफ, और आंसर भी करना है आपको किसका, तो होमवर्क। ठीक है, होमवर्क का भी आंसर करना है और आपको बताना है कि आपका स्कोर क्या रहा। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, ठीक है, अपने दोस्तों में शेयर करें जिन्हें vocab भी पढ़ना है और प्रैक्टिस भी करना है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।